नमस्कार दोस्तों, myself SeemaSingh, I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज हम भोजन के कार्य एवं भोज्य समूह के महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। जो हमारा पहला प्रश्न है वो है, भोजन के गैर पोषकीय घटक हैं। ऑप्शन नंबर ए है रेशा या रेफेज, बी है जल, सी है वर्णक या यौगिक, डी है सभी। तो जो इसका आंसर होगा वो होगा डी, गैर पोषकीय घटक ये सभी होते हैं। रेशा और रेफेज क्या है? ये कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट का पॉली फॉर्म है। जो रेशा रेफेज होता है इसका पाचन हमारी बॉडी में नहीं होता है। हमारे बॉडी में कोई भी ऐसा एंजाइम्स नहीं है जिससे हम रेशे और रेफेज का पाचन कर पाए। ये पेड़ पौधों के छाल में पाया जाता है, गोंद जैसा चिपचिपा पदार्थ होता है। जल से भी हमने देखा था कि हमें जीरो किलो कैलोरीज देता है, वर्णक और यौगिक भी हमें जीरो किलो कैलोरीज देते हैं। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा आंसर नंबर डी और सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो है ट्राइजिल टेस्ट निम्न में से किससे संबंधित है? ए है भोजन का ज्ञानेंद्रिय मूल्यांकन से, बी है भोजन के प्रोटीन के का अनुमान, सी है भोजन में वसा का मूल्यांकन और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। जो ट्राइडिजिल टेस्ट होता है ये भोजन का ज्ञानेंद्रिय मूल्यांकन से संबंधित होता है। भोजन का जो ज्ञानेंद्रिय मूल्यांकन होता है, जैसे हम भोजन को सूंघ के, टेस्ट करके और देख के पता लगा सकते हैं कि ये भोजन अच्छा है या नहीं है, तो यही जो होता है इसे हम ज्ञानेंद्रिय मूल्यांकन कहते हैं। और option number A question number second का राइट है। सेकंड क्वेश्चन है, भोजन शरीर में निम्न में से कौन सा कार्य करता है? ए है शारीरिक कार्य करता है, बी है सामाजिक कार्य करता है और डी है मनोवैज्ञानिक कार्य करता है और सी है मनोवैज्ञानिक कार्य करता है, डी है उपरोक्त सभी। तो जो भोजन में भोजन जो होता है वो इन तीनों कार्यों को करता है। इसका जो राइट आंसर होगा वो है डी, भोजन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक तीनों कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, किसी उत्पाद पर एमआरपी से क्या अभिप्राय है? एमआरपी हमें किसी प्रोडक्ट की क्या बताती है? ऑप्शन नंबर ए है न्यूनतम फुटकर मूल्य होता है ये, बी है अधिकतम फुटकर मूल्य होता है, सी है सूक्ष्म फुटकर मूल्य होता है, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ए, न्यूनतम फुटकर मूल्य। एमआरपी को देख के हम पता लगा सकते हैं किस प्रोडक्ट की न्यूनतम जो एमआरपी है वो क्या है। अगला क्वेश्चन है, इसमें से कौन सी विधि व्यक्ति के पोषण स्तर का आकलन नहीं करती है? ए ऑप्शन है चौबीस घंटे बाद विधि, बी ऑप्शन ऑप्शन है उम्र अनुसार लंबाई, सी ऑप्शन है जैव रासायनिक विधि और डी ऑप्शन है सभी। तो जो इसका राइट आंसर है वो जाएगा डी। इन तीनों विधियों से हम पोषण स्तर का आकलन कर सकते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन में चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पे नहीं नहीं आएगा।
तो इसमें आप क्वेश्चन क्या बनेगा, इसमें से कौन सी विधि है जो व्यक्ति के पोषण स्तर का आकलन करती है? तो ये तीनों विधियों द्वारा किया जाता है। हम जिस व्यक्ति के पोषण स्तर का आकलन कर रहे हैं, हम पहले उसके, उसको भोजन किए हुए 24 घंटे हो चुके हो उसके बाद आकलन करते हैं। उम्र के अनुसार करते हैं, हम कौन से बच्चों का कर रहे हैं, बड़ों का कर रहे हैं या वृद्ध लोगों का कर रहे हैं, और जैव रासायनिक विधि, इन सभी चीज़ों से हम पोषण स्थिति का आकलन कर सकते हैं। जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर फाइव का वो है डी। अगला क्वेश्चन है, पांच खाद्य समूह पद्धति है। ए है प्रोटीन, ऊर्जा, वसा, विटामिन और खनिज। बी है खाद्यांत्र अनाज एवं उत्पाद, दालें एवं फलियां। बी है दूध एवं सॉरी दूध एवं दूध उत्पाद, फल एवं सब्जियां और वसा एवं चीनी। सी है प्रोटीन, रेशा, ऊर्जा और विटामिन और खनिज। डी है खाद्यांत्र दालें, सब्जियां, फल और दूध। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, खाद्यांत्र अनाज एवं उत्पाद, दालें एवं फलियां, दूध एवं दूध उत्पाद, फल एवं सब्जियां और वसा एवं चीनी। ये पांच समूह पद्धति होती है खाद्य खाद्य समूह की। इसका राइट आंसर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अघुलनशील और संश्लेषित आहार का घुलनशील और सरल आहार में रूपांतरण क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर ए है आत्मसातीकरण कहलाता है, बी है आधारीय चयापचय कहलाता है, डी है पाच, सी है पाचन कहलाता है और डी है आहार की कहलाता है। तो जो अघुलनशील और संश्लेषित आहार का घुलनशील और सरल आहार में रूपांतरण होता है वो ऑप्शन नंबर बी जाएगा, उसको हम आधारीय चयापचय बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, रेजिन क्या है? ए वर्णक है, बी रंजक है, सी रंग है और डी धागा है। तो जो रेजिन होता है ये ए ऑप्शन नंबर ए, इसको हम वर्णक बोलते हैं। पीजीटी 2006 में पूछा गया क्वेश्चन है। आगे हम देखेंगे कि डॉक्टर एम स्वामीनाथन द्वारा निम्नलिखित में से कौन से खाद्य वर्ग की अनुशंसा की गई है। क्वेश्चन नंबर नाइन, A option चार खाद्य वर्ग की, बी ऑप्शन है पांच खाद्य वर्ग की, सी ऑप्शन है सात खाद्य वर्ग की और डी ऑप्शन है ग्यारह खाद्य वर्ग की। डॉक्टर एम स्वामीनाथन द्वारा जो खाद्य वर्ग दिए गए हैं वो ग्यारह दिए गए हैं। हमने ये अपने क्लास में देखा है कि वो ग्यारह खाद्य समूह कौन कौन से हैं। जो इम्पोर्टेंट है वो पाँच है, ठीक है, इम्पोर्टेंट पाँच हैं और वैसे उन्होंने ग्यारह खाद्य समूह दिए हैं। अगला क्वेश्चन है, पोषणिक स्थिति का वर्गीकरण किया जाता है इस रूप में। ऑप्शन ए है अच्छी और बुरी, बी है कुपोषित और अतिपोषित, सी है अपर्याप्त और पर्याप्त, डी है अनुकूलतम और अल्पतम। जो इसका आंसर क्वेश्चन नंबर टेन का जो आंसर होगा वो होगा डी। जो अनुकूलतम होता है इसको हम संतुलित बोलते हैं, जो हमने अपने क्लास में देखा कि संतुलित और अल्प पोषण क्या होता है, ये कुपोषण की स्थिति को बताता है, अल्प पोषण जो होता है, तो इसका ऑप्शन होगा डी। अगला क्वेश्चन क्या होगा, किण्वन से क्या बढ़ता है? किण्वन यानी कि खमीरीकरण, किण्वन को ही हम खमीरीकरण भी बोलते हैं।
खमीरीकरण, ठीक है। तो इससे क्या बढ़ता है? ए है पाचनशीलता बढ़ती है, बी है कैल्शियम बढ़ता है, सी है विटामिन बढ़ता है और डी है कुल प्रोटीन। तो जो किण्वन या खमीरीकरण होता है इससे पाचनशीलता बढ़ती है। जो डबल रोटी होती है और पिज्ज़ा का जो बेस बनाया जाता है वो खमीरीकृत करके ही बनाया जाता है और इससे पाचनशीलता बढ़ती है। ऑप्शन नंबर ए ग्यारह का राइट है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सूची एक में दिए गए खाद्य पदार्थों की सूची दो में दिए गए समृद्ध पोषक तत्वों के साथ सम्मिलित करें। सूची वन में खाद्य पदार्थ दिए गए हैं और सूची सेवन में उससे मिलने वाले पोषक तत्व दिए गए हैं। पपीता में क्या पाया जाता है, कौन सा पोषक तत्व हमें प्राप्त होता है पपीता से? ए है लोहा, बी है कैल्शियम, सी है विटामिन विटामिन सी और डी है विटामिन डी। जो पपीता में है यहाँ पे तो कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन संतरा में क्या पाया जाता है? संतरा में विटामिन सी पाया जाता है। खजूर में क्या पाया जाता है? लोहा पाया जाता है और रागी में कैल्शियम पाया जाता है। तो यहाँ पे ये जो ऑप्शन होगा ये विटामिन ए होगा, ये डी नहीं होगा, ये विटामिन ए है। तो पपीता में विटामिन ए प्राप्त होता है पपीते से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में जल पाया जाता है। ए ऑप्शन है 80 से 90 परसेंट पाया जाता है, बी ऑप्शन है 20 परसेंट पाया जाता है, सी ऑप्शन है 50 से 60 परसेंट पाया जाता है और डी ऑप्शन है 80 से 100 परसेंट पाया जाता है। तो जो रक्त में जल की मात्रा होती है ऑप्शन नंबर ए 80 से 90 परसेंट के बीच में जो हमारा ब्लड होता है उसमें जल की मात्रा पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, नस्वर भोज्य पदार्थ होते हैं। नस्वर भोज्य पदार्थ वो होते हैं जो जल्दी खराब हो जाते हैं। तो जो नस्वर भोज्य पदार्थ है वो क्या है? ऑप्शन नंबर ए है दूध, बी है दाल, सी है अचार और डी है बेसन। जो तो दूध होता है ये नस्वर भोज्य पदार्थ होता है, ये एक या दो दिन तक हम इसको रख सकते हैं, उससे अधिक रखेंगे तो ये नष्ट हो जाता है। दाल क्या होते हैं? दाल ये अनश्वर होते हैं, इनको हम काफ़ी लंबे समय तक रख सकते हैं। अचार भी अनश्वर होता है और जो बेसन होता है बेसन को हम तीन से छः महीने के बीच तक रख सकते हैं, इसको हम अर्धनस्वर बोलते हैं, ठीक है। एक तो होते हैं वो भोज्य पदार्थ जिनको हम नस्वर बोलते हैं, इनको हम एक दो दिन के आसपास में रख सकते हैं। और जो दाल एक होते हैं फिर अनस्वर भोज्य पदार्थ, अनस्वर भोज्य पदार्थ ऐसे होते हैं जो सालों तक चल जाते हैं। और फिर अर्धनस्वर भोज्य पदार्थ वो होते हैं जिनको हम तीन महीने, छः महीने, पंद्रह दिन और एक हफ्ते तक सेव करके रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, तंतुओं में जल पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है बीस परसेंट पाया जाता है, ए है बीस परसेंट पाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी है सेवेंटी से एट्टी परसेंट पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी है फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट पाया जाता है और डी ऑप्शन है नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट पाया जाता है। जो तंतुओं में जल की मात्रा पाई जाती है वो सेवेंटी से एट्टी परसेंट तक पाई जाती है।
Option number B question number fourteen का सही है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अकार्बनिक भोज्य पदार्थ है। ऑप्शन नंबर है ए ए खनिज, ऑप्शन नंबर बी है कार्बोहाइड्रेट, ऑप्शन नंबर सी है वसा और डी है प्रोटीन। जो अकार्बनिक भोज्य पदार्थ होते हैं वो खनिज होते हैं। इनको अकार्बनिक क्यों बोलते हैं? क्योंकि अगर हम अकार्बनिक भोज्य पदार्थ को जलाते हैं तो उसके जलाने के बाद कुछ ऐश जो होता है वो शेष बच जाता है, इसीलिए इनको अकार्बनिक बोला जाता है। तो अकार्बनिक भोज्य पदार्थ मिनरल होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, सूक्ष्म पोषक तत्व होते हैं। सूक्ष्म पोषक तत्व कौन से होते हैं? ए ऑप्शन है प्रोटीन, बी ऑप्शन है वसा और सी ऑप्शन है कार्बोहाइड्रेट, डी ऑप्शन है विटामिन। सूक्ष्म पोषक तत्वों में आते हैं विटामिन और मिनरल। हमने जो पोषक तत्व देखे थे उसमें हमने देखा था कि एक तो दीर्घ होते हैं जिनकी मात्रा हमारी बॉडी को अधिक चाहिए होती है, और एक सूक्ष्म होते हैं, ठीक है। दीर्घ में कौन आते हैं? प्रोटीन आता है, फैट आता है, फैट आता है और कार्बोहाइड्रेट आता है। और सूक्ष्म में आता है विटामिन्स आते हैं और मिनरल आते हैं, ठीक है, एम मिनरल आते हैं। तो जो सूक्ष्म पोषक तत्व है वो विटामिन्स है। Option number D question number sixteen का राइट है। आगे देखेंगे, कार्बनिक भोज्य पदार्थ है। कार्बनिक भोज्य पदार्थ कौन से होते हैं? ए कार्बोहाइड्रेट, बी वसा, सी विटामिन और डी है सभी। तो जो कार्बनिक भोज्य पदार्थ होते हैं ये सभी होते हैं, और जो खनिज होते हैं वो क्या होते हैं? अकार्बनिक होते हैं। प्रोटीन भी कार्बनिक होता है, ठीक है, प्रोटीन भी कार्बनिक होता है। प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट और विटामिन कार्बनिक होते हैं, और जो खनिज होते हैं वो अकार्बनिक होते हैं। अगला क्वेश्चन है, अर्धनश्वर भोज्य पदार्थ है। अर्धनश्वर हमने देख, ऑप्शन नंबर ए है दूध, बी है मांस, सी है अनाज, डी है अंडा। दूध हमने देखा था कि ये क्या है? नश्वर भोज्य पदार्थ है। इसको हम एक दो दिन तक रख सकते हैं। नश्वर भोज्य पदार्थ है। मांस भी नश्वर में आता है। अनाज क्या है? अनश्वर भोज्य पदार्थ है। और अंडा क्या है? ये अर्धनश्वर है। इसको हम एक हफ्ता या पंद्रह दिन के आसपास रख सकते हैं। तो जो अंडा है वो अर्धनश्वर भोज्य पदार्थ है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, अकार्बनिक भोज्य पदार्थों का अन्य नाम है। जो अकार्बनिक भोज्य पदार्थ हमने देखा था कि वो मिनरल होते हैं, उनका जो अन्य नाम है वो क्या है? ऑप्शन नंबर ए है रेजिन बोलते हैं, बी है विटामिन बोलते हैं, सी है राख या ऐश बोलते हैं, डी है सभी। तो जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, राख या ऐश बोलते हैं। इनको ऐश क्यों बोलते हैं? जो अकार्बनिक भोज्य पदार्थ हैं जब हम इसको जलाते हैं तो जलाने के बाद इनमें से जो ऐश होती है वो बच जाती है, इसीलिए इनको हम ऐश पोषक भोज्य पदार्थ भी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी ऐश।
अगला क्वेश्चन है, कार्बनिक भोज्य पदार्थों में पाए जाने वाले तत्व हैं। ऑप्शन ए है ऑक्सीजन, बी है हाइड्रोजन, सी है नाइट्रोजन और डी है सभी। तो जो कार्बनिक भोज्य पदार्थ होते हैं उनमें ये सभी पाए जाते हैं और इनमें का, कार्बन भी पाया जाता है। कार्बनिक भोज्य पदार्थों में कार्बन पाया जाता है, ऑक्सीजन पाया जाता है, हाइड्रोजन पाया जाता है और नाइट्रोजन पाया जाता है और कुछ मात्रा में इसमें फॉस्फेट भी पाया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हुआ वो हुआ सभी में, इनमें ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन कार्बनिक भोज्य पदार्थों में पाया जाता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो please like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।